So hey guys, Micromax ने फाइनली आज अपने दो फ़ोन को लॉन्च कर दिया है, जहां पे माइक्रोमैक्स ने एक फ़ोन को लॉन्च किया है जिसका नाम है micromax in note 1, जो कि एक अपर मिड रेंज का फ़ोन है गाइस। और वहीं पे गाइस जो दूसरा फ़ोन है वो है micromax in 1B। तो गाइस नोट 1 का वीडियो ऑलरेडी जो है मेरे चैनल पे आ चुका है, आप जाके देख सकते हैं उसके सारे स्पेसिफिकेशन, उसके लिए क्या मेरे ओपिनियन है वो सब भी आप जाके देख सकते हैं। बाकी गाइस यहाँ इस वीडियो में बात करेंगे micromax in 1B के बारे में गाइस, जो कि प्राइस और स्पेसिफिकेशन और डिज़ाइन और लुक, मतलब सारे ब्रांड वाले अब सब की हालत ख़राब होने वाली है गाइस, क्योंकि ऊपर से वो हैं चाइनीज़ ब्रांड और हम इंडियन ने बहुत बढ़िया फ़ोन लॉन्च कर दिया है और अब हमको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। चाहे बात करें नोट इन नोट 1 की, वहीं बात करें या फिर in 1B की, दोनों बहुत बेहतरीन फ़ोन है गाइस। जहाँ पे in 1B की बात करें गाइस तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 6.52 इंच का एक H D plus display guys, जहाँ पे जो वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आपको देखने को मिलेगा। वहीं पे जो चिन भी है वो काफ़ी पतली की गई है, प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो बहुत सही है। और वहीं पे गाइस प्रोसेसर की बात करें तो इसमें लगा हुआ है मीडियाटेक का हीलियो जी थर्टी फाइव प्रोसेसर। और जहाँ पे गाइस बात करते हैं आगे बढ़ते हुए इस फ़ोन के कैमरा की, तो 13 मेगापिक्सल का एक कैमरा आपको देखने को मिलेगा जो कि मेन कैमरा है। वहीं पे 2 मेगापिक्सल का एक कैमरा आपको देखने को मिलेगा जो कि उसका सेकेंडरी कैमरा है। वहीं पे बात करें गाइस बैक में फिंगरप्रिंट सेंसर भी आपको दिया गया है और साथ में गाइस 8 मेगापिक्सल का front camera. Guys G thirty five processor, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और सबसे ज़्यादा हाईलाइटिंग फीचर गाइस की इसमें आपको देखने को मिलेगा टाइप सी पोर्ट। मतलब गाइस आप कभी सोच भी नहीं सकते थे, सब हमको यूएसबी पोर्ट दे दे के ठग रहे थे, तो माइक्रोमैक्स इंडियन ब्रांड है गाइस टाइप सी दे दिया यहाँ पे। और साथ में इन द बॉक्स 10 वाट का चार्जर भी आपको देखने को मिलेगा। वहीं पे गाइस प्राइस की बात करें तो चार जी बी और चौंसठ जी बी वेरिएंट के साथ ये फ़ोन लॉन्च हुआ है, जहाँ पे इसका प्राइस रखा गया है सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। वहीं पे बात करें गाइस जो सेकंड जो इसका फ़ोन है उसी में इसी सीरीज़ में दो जी बी रैम और thirty two G B internal memory के साथ, जहाँ पे छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये इसका प्राइस रखा गया है। काफ़ी मज़ेदार प्राइस रखा गया है गाइस। इस प्राइस रेंज में टाइप सी फिंगरप्रिंट सेंसर और इतना अच्छा प्रोसेसर, साथ में इतना अच्छा कैमरा आपको एक इंडियन ब्रांड ही दे सकता है।
और उससे भी ज़्यादा हाईलाइटिंग फीचर और यूनिक फीचर बोल सकते हैं गाइस कि क्लीन यूआई हम लोग को देखने को मिलेगा, गूगल का स्टॉक एंड्रॉयड हम लोग को देखने को मिलेगा और सभी फ़ोन में गाइस अप टू दो साल तक आपको अपडेट्स देखने को मिलेंगे। ये माइक्रोमैक्स का वादा है। और वहीं पे गाइस प्रोसेसर भी बहुत सही है, साथ में रैम मैनेजमेंट की बात करें और इंटरनल स्टोरेज की बात करें तो प्राइस के हिसाब से गाइस माइक्रोमैक्स यहाँ पे अब छा गया है। और गाइस ये फ़ोन जो है आपको फ्लिपकार्ट में देखने को मिलेगा ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर से स्टार्ट हो जाएगा इसका सेल। और वहीं पे गाइस जो इन नोट वन है उसका जो सेल है वो 24 नवंबर से स्टार्ट हो जाएगा फ्लिपकार्ट में ही। साथ में गाइस माइक्रोमैक्स के वेबसाइट से भी आप जाके ले सकते हैं। और गाइस और क्या ही बोलूँ, इसमें हर चीज़ हर चीज़ गाइस बहुत ज़्यादा बेहतरीन दिया गया है अगर प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो। चाहे वो गाइस हम लोग बात करें अदर फ़ोन्स की, तो चाहे हम लोग ले लें कोई दूसरे फ़ोन्स की, चाहे ले लें पोको का सी थ्री, चाहे अपन दूसरे और फ़ोन की बात करें गाइस, यहाँ पे जो है रियलमी सी फिफ्टीन की बात कर लें या फिर रेडमी नाइन की बात कर लें गाइस, तो इसके टक्कर में कोई भी फ़ोन नहीं है। ये लोग अपना यूआई देते हैं, भर भर के ऐड देते हैं, भर भर के ब्लूटवेयर देते हैं गाइस। और जो एंड्रॉयड, जो ये स्टॉक एंड्रॉयड के साथ इन आया है गाइस, उसमें कोई भी ब्लोटवेयर आपको देखने को नहीं मिलेगा, कोई भी ऐड देखने को नहीं मिलेगा गाइस। तो माइक्रोमैक्स बेस्ट है गाइस और इंडियन ब्रांड भी है, तो हम लोग को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करना चाहिए। अब मतलब कुछ भी लेना है गाइस तो पहले माइक्रोमैक्स को देखना है। अगर अगर हमारी स्पेसिफिकेशन में वो फ़ोन आता है तो वही फ़ोन हम लोग को प्रीफर करना चाहिए, क्योंकि वो इंडियन ब्रांड है, क्लीन यूआई भी दे रहा है गाइस और प्राइस तो बहुत सही रखा गया है क्लीन यूआई के साथ। तो गाइस यहाँ पे अगेन बोलना चाहूँगा, सभी जो अदर चाइनीज़ ब्रांड है उनकी तो वॉट लग गई होगी, यहाँ पे उनको नींद नहीं आ रही होगी अच्छे से। तो अब देखते हैं गाइस आगे और भी फ़ोन धमाल मचाने वाला है माइक्रोमैक्स, और भी फ़ोन लाएगा जिसमें बहुत मज़ा आने वाला है गाइस। तो बस गाइस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। Thanks for watching.